हेलो प्यारे बच्चों, आज हम कर रहे हैं वर्कशीट नंबर थर्टी वन जो कि टेंथ क्लास की वर्कशीट है और ये वर्कशीट साइंस की है। ठीक है, ये आपकी चौदह सितंबर की वर्कशीट है मतलब मंडे की। ठीक, वर्कशीट का नंबर डालो, डेट डालो और अपना नाम लिखो और वर्कशीट करना शुरू कर दो। ये वर्कशीट भी जैव प्रक्रम या lifeprocess की है, लेकिन इसमें है क्या बेटा, अभी तक जो हमने पढ़ा है उस सब के प्रश्न है इसमें जो आ सकते हैं उनमें से। ठीक है, एक तरह से आपका टेस्ट है वैसे। चलो तो करें अब टेस्ट शुरू। जितना आपको रिकॉल होता है, याद आता है, मेरे साथ साथ आंसर देते जाना। वर्कशीट बड़ी हो जाएगी अगर मैं एक ही वर्कशीट को पूरा सोल्व करूँ एक ही वीडियो में। तो मैं आपके लिए छोटी छोटी वीडियो बना रही हूँ। पहले हम वस्तुनिष्ठ प्रश्न करते हैं, मतलब ऑप्शन वाले क्वेश्चंस करते हैं, जो वन वर्ड, टू वर्ड्स या वन लाइन टू लाइंस के आंसर हैं। कोशिश पहले वो करते हैं सबसे छोटे नंबर के। चलिए पहला क्वेश्चन देखो, प्रकाश संश्लेषण किस अंगक में होता है? प्रकाश संश्लेषण का नाम याद आते है, क्या याद आता है? पत्तियां। ठीक है, अब पत्तियों के अंदर प्रकाश संश्लेषण होता है, लेकिन इसने अंग नहीं पूछा, कोशिका अंग पूछा है। मतलब पत्ती के अंदर छोटी-छोटी कोशिकाएं हैं, उन कोशिकाओं का भी कोई भाग पूछा है, और वो भाग क्या होता है? क्या वो माइटोकॉन्ड्रिया? नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर तो ऊर्जा बनती है, इसको तो हमने कर दिया क्रॉस। कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य में भी नहीं होता ऐसा कुछ कि प्रकाश संश्लेषण हो। गोल्जी उपकरण के अंदर तो नहीं, हर प्रोटीन वगैरह जो संश्लेषित हुआ उसमें पैक हो जाता है। तो आंसर इज क्लोरोप्लास्ट। तो ऑप्शन आप सारे लिख देना, लेकिन आंसर किस पे राइट करना? सिर्फ आंसर राइट करेंगे हम क्लोरोप्लास्ट पे, राइट। चलिए, पाचन प्रक्रिया में ट्रिप्सिन एंजाइम का क्या कार्य है? पाचन प्रक्रिया याद है हमें, खाना कहाँ से पचता है? मुंह से पचता है, वेरी गुड। उसके बाद वो कहाँ आता है बेटा? उसके बाद वो पाचन नलिका में आ जाता है, वेरी गुड। उसके बाद खाना कहाँ जाता है? आमाशय में जाता है, ये भी बिल्कुल सही हो गया। उसके बाद खाना निकल के कहाँ जा रहा होता है बेटा? ये जा रहा है आपकी छोटी आंत के अंदर। जब ये छोटी आंत के अंदर जाता है तो खाना कैसा बन जाता है बेटा? खाना बन जाता है क्षारकीय। तो क्षारकीय माध्यम में एक एंजाइम आता है, ट्रिप्सिन एंजाइम, जो कि छोटी आंत में ही होता है, मतलब क्षुद्रांत के अंदर ही होता है। और ये करता क्या है बेटा? ये प्रोटीन को अमीनो अम्ल में तोड़ देता है। ठीक, ये इसका काम होता है। चलिए आगे, श्वसन प्रक्रिया में एटीपी किस प्रकार बनती है? जैसे जैसे हम सांस लेते हैं बहुत सारी ऑक्सीजन अंदर जाती है। ऑक्सीजन की वजह से क्या हो रहा होता है बेटा? वहाँ पर भोजन का दहन हो रहा होता है, और दहन होता है तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है और ऊर्जा निकलती है। ऊर्जा किस रूप में निकलती है सबको याद है? हाँ, ऊर्जा निकलती है एटीपी के रूप में। तो श्वसन प्रक्रिया में एटीपी किस प्रकार बनता है? श्वसन प्रक्रिया में एटीपी भोजन के दहन से बनता है और किसमें संश्लेषित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर बनता है। ठीक है, चलिए अवायवीय श्वसन क्या होता है बताइए। अवायवीय श्वसन, सो सॉरी इसमें पूछा है अवायवीय श्वसन होता है। क्या यीस्ट में अवायवीय श्वसन होता है? बिल्कुल होता है, है ना। जीवाणुओं में होता है, उसमें भी होता है। हमने पढ़ा था ना यीस्ट में अवायवीय श्वसन होता है। यीस्ट तो बिना ऑक्सीजन के रख दो, ढक के रख दो, और जहाँ पे रखोगे उसमें धीरे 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 वो बढ़नी शुरू हो जाती है। हमारी मांसपेशियाँ जब हम भाग रहे होते हैं, वायु हमें इतनी मिल नहीं रही होती है, ऑक्सीजन मिल नहीं रही होती है, लेकिन मांसपेशियों को चाहिए ऊर्जा, तो वो क्या करती हैं? अवायवीय श्वसन करती हैं। ऐसी कुछ जीवाणु भी करते हैं। तो आंसर आ गया उपरोक्त सभी में अवायवीय श्वसन होता है। तो ये आपके वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन है, ऑप्शन वाले क्वेश्चन है, ऐसे ही उतारना। पहला क्वेश्चन लिखना, ए बी सी डी लिखना उनके ऑप्शंस, और सी पे राइट, जैसे आप एग्जाम में करते हो बिल्कुल वैसे ही है, राइट। अगला क्वेश्चन देखिएगा, फिफ्थ क्वेश्चन पे आ गए हैं बेटा हम। फिफ्थ है उत्सर्जी तंत्र की क्रियात्मक इकाई है। याद है आपको उत्सर्जी तंत्र? सबको याद है। उत्सर्जी तंत्र हमने ऐसे बनाया था, हमने बीन्स जैसी दो अपने वो बनाई थी, किडनी बनाई थी, वृक्क बनाए थे ना, वेरी गुड। अब मैंने कुछ और भी बताया था, सबने मेरी वीडियो देखी है ना आपने, तो मैंने ये बताया था वृक्क के अंदर, वृक्क में क्या होता है बेटा? वृक्क में होते हैं, ये बनाई थी हमने, वेरी गुड, ये तो बन गई पूरी, तैयार भी हो गया आपका उत्सर्जी तंत्र। तो यही था उत्सर्जन तंत्र। हाँ, तो उत्सर्जन तंत्र के अंदर हमने ये सीखा था कि इसके अंदर क्रिया कौन कर रही है, क्रियात्मक इकाई कौन है। ये जो किडनियाँ हैं इसके अंदर छोटी-छोटी बहुत सारी जाल पूरा भरा हुआ है, करीब एक लाख छोटी-छोटी कोशिकाएं हैं। उन कोशिकाओं का नाम होता है नेफ्रॉन या वृक्काणु। ठीक है, यही बनाया था हमने, याद है ना सब बच्चों को? हाँ जी। अगला है रक्त कणिकाएं जो चोट के स्थान पर रुधिर को रोक दे, रोकने का कार्य करती हैं। जहाँ पर चोट लग जाती है और धीरे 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 खुरन सा जमने लग जाता है, जमने लग जाता है ना, और थोड़े दिनों बाद वो ब्राउन महरून कलर का खुरन हट जाता है और न्यू स्किन आ जाती है। तो वो काम करते हैं प्लेटलेट्स। क्या काम करते हैं वो? प्लेटलेट्स रुधिर का थक्का जमाने में काम आते हैं या रुधिर को रोकने में सहायता करते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है लसिका रुधिर के डैश के समान है। हाँ, लसिका जो है रुधिर में बहता हुआ चीज़ क्या है बेटा? प्लाज्मा। वेरी गुड, प्लाज्मा। ठीक है, तो लसिका रुधिर के प्लाज्मा के समान है, लेकिन यह डैश और इसमें अल्प मात्रा में डैश है, लेकिन ये रंगहीन है, इसका कोई रंग नहीं है, राइट, ये रंगहीन है और अल्प मात्रा में इसमें प्रोटीन है।
और सारे प्रोटीन तो कहाँ घूम रहे होते हैं बेटा? सारे रुधिर में होते हैं, लेकिन कुछ मात्रा में प्रोटीन कहाँ आ जाते हैं? लसिका में आ जाते हैं। लसिका क्या चीज़ है बेटा? किसी को याद है लसिका क्या था? हाँ, जब ना रुधिर किसमें से बह रहा होता है बेटा? या तो वो धमनियों में से बहता है या फिर शिराओं में से बह रहा होता है, लेकिन कुछ रुधिर कोशिकाओं के बीच में निकलना शुरू हो जाता है। कोशिकाएं हैं, ठीक है। अब जब वो कोशिकाओं की मेम्ब्रेन से, उनकी कोशिका भित्ति से बाहर निकलता है, है ना, तब क्या होता है, कोशिका की लेयर से बाहर निकल रहा है सतह से, तो वो बीच में इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, एक कोशिका के पास दूसरी कोशिका, तीसरी कोशिका, ठीक है। ये होता है लसिका, ठीक। इसका रंग कुछ नहीं होता, ये प्लाज्मा की तरह लिक्विड होता है, बहरा होता है, बाद में दोबारा से ब्लड में ही मिक्स हो जाता है बेटा ये। और इसमें अल्प मात्रा में प्रोटीन होता है। यह हमारी प्रतिरक्षी तंत्र में काम आता है, हमारी रोगाणुओं से रक्षा करता है बेटा। यदि किसी पौधे में पौधे से जाइलम निकाल दिया जाए तो उस पौधे का क्या होगा? अब क्या होगा बताओ? जाइलम क्या था याद है सबको? करो याद फटाफट। जाइलम क्या था? मुझे याद आ रहा है थोड़ा थोड़ा। जाइलम तो इंसानों में नहीं था, मानव में नहीं था, किसमें था वो? हाँ, वो तो था पौधों के अंदर। तो पौधों के अंदर मैंने बताया था आपको दो पाइप्स जा रहे हैं, एक पाइप खाना लेकर हर जगह पहुंचा रहे हैं, ऊपर भी, नीचे भी, आगे भी, पीछे भी। वो तो थे फ्लोएम। कौन थे वो? फ्लोएम। फ्लोएम का काम है जो खाना बन गया उसे हर जगह लेके जाना। लेकिन एक है जो पानी, नीचे मिट्टी में से पानी जा रहा है पौधे के पास, और क्या जा रहे हैं बेटा? खनिज लवण, ठीक, वो लेके जाने का काम होता है जाइलम का। अगर ये खनिज लवण और पानी ऊपर ना जाए, पत्तियों के पास नहीं जाए, तो क्या होगा? खाना बनेगा ही नहीं। तो अगर जाइलम को ही हटा दिया जाए पौधे के अंदर से तो खाना ही नहीं बनेगा, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण के लिए कच्चा सामान या कच्ची सामग्री जैसे कि पानी और खनिज लवण जाइलम ही लेके जाते हैं। अगर जाइलम नहीं होगा तो पौधे में प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा, तो प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा तो पौधे की वृद्धि भी नहीं होगी और पौधा थोड़े दिनों में ही सूख जाएगा, उसी दिन ही सूख जाएगा वैसे तो। चलिए, वह रुधिर कोशिका जो ऑक्सीजनित रुधिर को फेफड़ों से हृदय तक लाती है, बताइए कौन सी है? फेफड़ों से हृदय तक। ये मैं रब कर दूं? चलो ये रब करते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन हम कर लेते हैं इसमें डिस्कस। बताइए, वह रुधिर वाहिका जो ऑक्सीजनित रुधिर को फेफड़ों से हृदय तक लेके तक लाती है।
ऊपर फेफड़े हैं। हम्म, और फेफड़ों से यहाँ हार्ट है आपका, हार्ट तक लेके आने वाली रुधिर कोशिका का नाम बताना है जो साफ खून को लेके आ रही है, लेके जा नहीं रही, लेके आ रही है। वो क्या है? फुफ्फुस धमनी या फुफ्फुस शीरा? जल्दी, इट्स फुफ्फुस धमनी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंध्र पत्ती की सतह पर पाए जाने वाले छोटे छिद्र होते हैं। रंध्र, दोबारा बताती हूँ, पत्ती की, हाँ तो बेटा आपको याद, दोबारा बता रही हूँ, फुफ्फुस शीरा है वो, फुफ्फुस धमनी नहीं थी, वो क्या थी? फुफ्फुस शीरा। धमनी तो होती है जो हार्ट से कोई चीज़ लेके जाए, ठीक है, लेकिन ये शीरा है लेके वापस आ रही है हार्ट की तरफ, लेकिन कैसा लेके आ रही है खून? वो लेके आ रही है बिल्कुल साफ वाला रक्त, इसीलिए इसको क्या कहते हैं बेटा, साफ लेके आ रही है, इसीलिए इसका नाम हो जाता है धमनी शीरा। है तो शीरा, हृदय में कोई भी चीज़ आ रही है वो शीरा है, ठीक, लेकिन साफ लेके आ रही है तो इसलिए हमें पता लगा साफ मतलब ऑक्सीजन ला रही है, मतलब धमनी शीरा है। चलिए अगला क्वेश्चन, रंध्र पत्ती की सतह पर पाए जाने वाले छोटे छिद्र होते हैं। ये एक अभिकथन है, एक कथन है, मतलब ये कि रंध्र जो है, ये रंध्र है मान लो, ये पत्ती है, इसके अंदर छोटे छोटे रंध्र हैं, बहुत छोटे छोटे रंध्र सारे में, राइट। तो कह रही है, कह रहा है कि ये पत्ती की सतह पे पाए जाने वाले छोटे छिद्र हैं। कारण क्या है, ये क्या काम करती हैं, ये गैसीय विनिमय इन्हीं रंध्रों द्वारा होता है, मतलब इन्हीं स्टोमेटा के द्वारा क्या होता है, गैसों का विनिमय होता है। विनिमय मतलब गैसों का आदान प्रदान होता है। सही है या गलत है? बिल्कुल सही है, है ना। इनका कारण यही है, इसीलिए है ये दो काम करते हैं। वैसे जल का भी ट्रांसपीरेशन भी इससे ही होता है, वाष्पोत्सर्जन भी होता है, लेकिन अगर इसने कहा है कि गैसों का, गैसों का आता है, गैसों का भी करता है आदान प्रदान, तो इसका पहला क्वेश्चन, पहला ऑप्शन सही हो गया। ए और आर दोनों सही हैं और आर कथन को की सही व्याख्या है, आर कथन की, अभिकथन की बिल्कुल सही व्याख्या है। तो इस वर्कशीट में पहले हमने यही डिस्कस कर लिया बेटा। ये ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल इन्होंने सेम पैटर्न बनाया बेटा, बहुत अच्छी गवर्नमेंट, दिल्ली गवर्नमेंट जो ये वर्कशीट दे रही है, बहुत अच्छी वर्कशीट दे रही है।
ठीक है, इन्होंने बिल्कुल वही वाला पैटर्न बनाया जैसे कि आपका क्वेश्चन पेपर में आएगा। ठीक, हो सकता है एज इट इज़ क्वेश्चन भी दे दिए जाए, तो इसलिए याद अच्छे से कर लो। दसवें क्वेश्चन का ऐसे दिया है, ठीक है, इसके अंदर एक कथन होता है, एक उसका कारण होता है। अगर दोनों सही होते हैं तो हमने पहला ऑप्शन चुना, ए और आर दोनों ही सही हैं और आर जो है वो अभिकथन का बिल्कुल सही व्याख्या कर रहा है और सारे इसके ऑप्शन गलत हैं। तो चारों ऑप्शन लिख के हमें राइट करना है ए पर। इस वर्कशीट में इतना ही। इस वीडियो में मैं दूसरी वीडियो साथ में भेज देती हूँ बेटा इसी के बाद, जिसके अंदर हम इसका पार्ट करेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न इसके बाद। ठीक है, अगर कुछ इसमें समझ नहीं आया वस्तुनिष्ठ प्रश्न में तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। वैसे आपको समझ आ जाएगा, ये गारंटी है मेरी कि एक बार नहीं दूसरी बार देख लेना, वो भी समझ आ जाएगा। ओके बच्चों, नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करो, अभी भेज रही हूँ साथ के साथ ही।